हेलो, आप सभी का मैं फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, HSC EXAM से संबंधित जानकारी दूंगा इस वीडियो में। आपकी चाहे ग्राम सचिव की भर्ती है, पटवारी की है, कैनाल पटवारी की है, हरियाणा पुलिस की है, स्टाफ नर्स की है, मतलब कि कोई भी कैसी भी भर्ती है HSC की जिसके अभी तक एग्जाम नहीं हुए हैं, उनके बारे में जानकारी दूंगा इस वीडियो में। और HSC का खेल भी मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में। तो आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, जो नए साथी हैं इस चैनल पर पहली बार कोई भी वीडियो देख रहे हैं इस चैनल पर, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना सभी ग्रुप में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि कल HSC ने तीन बड़ी भर्तियों को रीओपन कर दिया है। रीओपन का मतलब यही होता है कि जिसने पहले आवेदन नहीं किया वो आवेदन कर सकते हैं, या फिर किसी के फॉर्म में मतलब कि जो लास्ट आवेदन किया उसमें दिक्कत है या कोई गलती से मतलब कि डाटा सबमिट हो गया तो उसमें सुधार कर सकते हैं, फिर से आवेदन आप भी कर सकते हैं जिन्होंने पहले आवेदन किए हैं। लेकिन उन्हें ज़रूरत नहीं है आवेदन करने की, जिन्होंने पहले ठीक ठाक ढंग से किया उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है आवेदन करने की। लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक जानकारी दे रहा हूँ कि HSC खेल खेलता है और आप उस खेल में फंस जाते हैं, क्योंकि HSC कई बार ऐसे मतलब कि जो भारत भूषण भारती ऐसा इंटरव्यू आता है कि जैसे कल भी एक इंटरव्यू आया, आज के पेपर में खबर आई है, वो खबर मैं आपको दिखाता हूं पहले, लेकिन उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा इस वीडियो में कि किसका एग्जाम हो सकता है। इसमें जो आप देख पा रहे हैं कि मई में हो सकती है परीक्षा, तो ये तो आपको इसके बारे में जानकारी मिल गई है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा एक इस पर भी नज़र डालें कि जो लास्ट जो आवेदन निकाले थे 2019 में, जो आपकी रेवेन्यू जो पटवारी है इसमें 588 पोस्ट हैं और 5,83,019 आवेदन हुए। कैनाल पटवारी में आपके 1100 पोस्ट है, इसमें 5,76,000 आवेदन हुए और ग्राम सचिव में 6,38,000। तो ये टोटल जो आपकी पोस्ट बनती है, यहाँ से अगर आप इनकी काउंटिंग करते हैं तो ये साढ़े तेईस सौ प्लस पोस्ट बनती हैं। तो यहाँ से ये अच्छी खासी वैकेंसी मैं कह सकता हूँ जो इनके लिए एक एग्जाम होगा। और जिन्होंने अभी तक आवेदन नहीं किए हैं, जिनके पास डिग्री है, वो आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप ये देख ले भाई, जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इस वीडियो में। और जिस भाई को लगता है कि यहाँ पर कुछ भी नहीं तो वो इस वीडियो को ना देखें। और कुछ साथी ऐसे हैं जो मूर्ख प्रजाति के मैं कह सकता हूं, वो कमेंट करेंगे क्योंकि उनके घर वालों ने उन्हें संस्कार तो अच्छे दिए नहीं हैं, लेकिन वो बार बार ऐसे ही कमेंट करते हैं। आज हमारे चैनल पर कमेंट की, कल किसी दूसरे पर की, मतलब वो इधर से उधर घूमते रहते हैं, बस उनका यही काम है और कुछ नहीं कर पाएंगे वो। लेकिन यहाँ पर मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो अच्छे इंसान होते हैं, जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो कैसे नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। तो भाई ये इंटरव्यू देखें आप, स्पेशल इसमें बोला गया कि मई में परीक्षा होगी, संभावित तिथि बताई गई है। लेकिन मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि भारत भूषण भारती ने ये बात कई बार बोली है कि हम मार्च में भी एग्जाम ले सकते हैं, अप्रैल में भी एग्जाम करा सकते हैं, क्योंकि सेंटर मांगे जा रहे हैं, कहाँ कहाँ पर सेंटर बनेंगे। लेकिन ये जो इंटरव्यू वगैरह है चलते रहते हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि आप ये ना सोचें कि भाई ये जो आपकी कैनाल पटवारी है, ग्राम सचिव है या फिर कोई भी कैसी भी भर्ती, भाई एग्जाम नहीं होंगे मई से पहले। तो मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हरियाणा पुलिस, जी हाँ, बहुत बड़ी भर्ती है, उसका एग्जाम भी हो सकता है अप्रैल में, मार्च के एंडिंग में तो संभावना कम ही है, हो सकता है अप्रैल के फर्स्ट या सेकंड वीक में या लास्ट वीक में आपका एग्जाम हो जाए हरियाणा पुलिस का। और दूसरी बात, Hssc का कोई भरोसा नहीं है भाई, ये Hssc है, कभी भी कुछ कर सकती है। और आप कहीं यही सोचते रह जाएं कि भाई अभी कोई एग्जाम नहीं है मई से पहले, जून से पहले, तो मैं आपको यहाँ पर एक प्रकार से मोटिवेट करने वाला हूँ और कर भी रहा हूँ काफ़ी टाइम से कि आप तैयारी करते रहें और आप कहीं ग्राम सचिव, पटवारी, कैनाल पटवारी के चक्कर में अपनी तैयारी ना करें और Hssc एकदम धमाका कर दे। हरियाणा पुलिस है, स्टाफ नर्स है, महिला सुपरवाइजर है या फिर कोई दूसरी बड़ी भर्ती है या फिर ALM है, मतलब कि मेरा यही है कहने का सीधा सा मतलब कि आप तैयारी करते रहें। हो सकता है इनसे पहले Hssc कोई दूसरी भर्ती का एग्जाम ले ले, लेकिन मैं आपको बार-बार एक ही बात बोल रहा हूँ कि इस इंटरव्यू पर आपको ध्यान नहीं देना है। ऐसे इंटरव्यू एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में, चार दिन में डेली आते जाते रहते हैं, इन पर आपको ध्यान नहीं देना है, आपको केवल अपने एग्जाम की तैयारी करनी है। तो उम्मीद करता हूं जितनी भी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दी है, और आगे मैं कोशिश करूंगा कि आपको मैं सही जानकारी दूं कि भाई किसका एग्जाम पहले मतलब कि सरकार लेने के लिए सोच रही है। तो फिलहाल इतनी ही अपडेट है कि एक बात फिर से समझ लेना कि हरियाणा पुलिस का एग्जाम भी पहले हो सकता है, स्टाफ नर्स का भी हो सकता है और किसी दूसरी बड़ी भर्ती का भी हो सकता है। केवल ये सोचकर ना बैठें कि भाई अभी एग्जाम नहीं होंगे। तो फिलहाल के लिए बस इतनी ही जानकारी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों, आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।